प्रिश्ना पब्लिक स्कूल नेहुनगर भिलाई में 25 अगस्ते से प्रग्योस सो दोहजार तेईस का आयोजन किया जाएगा। इस आयोजन में जहां शास्त्री नितियों के माध्यम से पौरानी कथाओं को मंचे पर उतारा जाएगा। तो वहीं भरतनाट्यम एवं कुचिपूरी कला के माध्यम से महाभारत श्रीक्रिश्न एवं श्रीव शक्ति के प्रसंगों की प्रस्तूतियां दी जाएगी। इस प्रत्योगता में भाग लेने हैं तो रेजिस्ट्रेशन प्रक्रिया प्रारम है। विद्याले की प्राचारिय सवीता त्रिपाठी ने आयजन को लेकर जानकारी इस प्रकार से दी है। दी जा रही है। 25 अगस्ति से आरंभ इस प्रग्योत्सव प्रत्योगिता का समापन 6 सितंबर को होगा। केपेश इसकूल की प्राचारिय सवीता त्रिपाठी ने बताया कि केपेश इसकूल का नाम ही भगवान श्रीकृष्ण के नाम से है। इस हेतू जनमाश्टमी की आउसर पर विभिन आईजनों के साथ प्रग्यत सो पर्व का समापन होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हमारे धानमंत्री जी ने हमारे न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लाया है जिसमें सरवांगीन विकास के उपर बहुत ध्यान दिया जाता है। इस सरवांगीन विकास में सिर्फ अकेडमिक ही नहीं वरन दूसरी भी विधाओं का समावेश होना नितांत आविशक है। तो जो ये को कुरिकलर एक्टिविटीज हैं जिसमें रित्य संगीत इन सब का समावेश है तभी इन में भागीदारी जब होती है जो धीरे धीरे हमारे बच्चों में से विलुप्त भी होती जा रही है अगर इन में कोई बच्चा भागीदार होता है तो वो उसके व्यक्त के बियातित्यू का सरवांगिर विकास होने में वह बेहत सहायक होता है। इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने प्रग्योटसों का समारों का आयोजन किया है। जिसमें सिर्फ competition ही नहीं है या एक ऐसा platform है जो हमारे जिसमें हमारे सिर्फ state के या हमारे शहर के ही नहीं आपितु दूसरे भी state के बच्चों को हमने एक platform दिया है और ये जो platform है इस पे अभी भी registration चल रहा है और registration 25 तारिक तक चलता रहेगा ये जो कारिकरम है ये दस दिवसी कारिकरम है तो आप समझ सकते हैं पूर्व के वर्षों के अनुसार इसमें हजार से जादा बच्चे विबिन जगों से आ करके अपना प्रदर्शन करते हैं तो इस वर्ष हमको और सफल होने की लगता है उमीद है और देख करके लग रहा है बच्चों की भागीदारी कि ये और इसके भागीदार बनिये और भी आए हुए बच्चों से कुछ सीखिए और देखिए कि ये सफल ये आयोजन कितना सफल है और आपको एक बहतरीन प्लेटफॉर्म देगा और ये कारिकरम 25 अगस से प्रारंब हो रहा है और इसका जो समापन समारो है वो 7 सितंबर को है त तो कृष्ण की जो है वो उस जन्मोट्सों को मनाना हमारा हमको लगता है बड़ा अच्छा ही दिन रहेगा अगर हम अपने प्रग्योट्सों का समापन उस दिन करें और मुरली बजाने वाले की के जन्म के दिन कला के शेतर से जुड़े हुए लोगों को जब हम जन्माष्टमी के समारों के साथ साथ इस पुरस्कार आयोजन का भी एक बहुत बढ़िया उत्सों मनाते हैं जिसमें आप सभी आमंत्रित हैं आएं और इस कारिक्रम की को देखें इसका हिस्सेदार बने और जन्माष्टमी की आपको शुब कामना है पूर्व से ही बरहाल देश-प्रदेश की विभिन्य स्थानों से यहाँ पर प्रतिभागी प्रग्योथ्षव में भाग लेने पहुँच रहे हैं वहीं विजय प्रतिभाग्यों को उचित पुरस्कार भी दिया जाएगा बताना चाहेंगे की प्रग्योथ्षव में भाग लेने हैं तो अभी रेजिस्ट्रेशन ओपन है. GrandiC News के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट.